हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं टॉप तीन तीन सौ क्वेश्चन होंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के, जो भारतीय इतिहास और संस्कृति से संबंधित होंगे। इसमें हम कुल छः वीडियो में इन्हें कवर करेंगे। तो ये पहला भाग है जिसमें हम पचास प्रश्नों को कवर करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले पहला प्रश्न है, हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान। प्राचीन इतिहास में हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान किया जाता था। किस लिए किया जाता था? ये राजा को क्षत्रिय घोषित करने के लिए किया जाता था, चाहे वो जन्म से क्षत्रिय हो या शूद्र हो या कोई अन्य हो। दूसरा है चोल काल में व्यापारियों के संघ को, चोल काल में व्यापारियों के संघ को क्या कहा जाता है? नगरम कहा जाता है। दूसरे का हो जाएगा ए। अगला है नाथ साहित्य का संबंध है। नाथ साहित्य जो है इसका संबंध जो है वो बंगाली भाषा से है। बुद्ध द्वारा लालसाओं एवं इच्छाओं को, बुद्ध द्वारा लालसाओं एवं इच्छाओं की तृष्णा को निम्नलिखित में से क्या बताया? इच्छाओं और तृष्णा को उन्होंने क्या बताया था? तन्हा बताया। ए विकल्प सही हो जाएगा। कौन सा प्राचीनतम वेद है? चार वेद हमारे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद हैं, लेकिन सबसे प्राचीन वेद है वो ऋग्वेद है। ए विकल्प सही हो जाएगा। अच्छा जियो जब तक आप जीवित हैं, अच्छा जियो उधार लेकर भी, क्योंकि एक बार दाह संस्कार के पश्चात कोई भी वापसी नहीं होती। ये दर्शन जीवन के पश्चात और अस्तित्व को अमान्य करता है। इसे प्रचारित किया, ये किसने प्रचारित किया था? ये प्रचारित किया चार्वाक ऋषि जो थे। जैन धर्म में परम ज्ञान से संदर्भ है। परम ज्ञान का मतलब क्या है? परम ज्ञान को कैवल्य कहा जाता है, कैवल्य। अगला, ब्रिटिशों द्वारा रैयतबाड़ी बंदोबस्त व्यवस्था लागू किया गया था। कहाँ किया गया था? तो ये हो जाएगा हमारा बंगाल प्रेसिडेंसी। ए विकल्प सही हो जाएगा। गुलाम वंश का संस्थापक, गुलाम वंश का संस्थापक जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो उसका मोहम्मद गौरी का गुलाम था। इसी ने गुलाम वंश की नींव रखी। आगरा के समीप फतेहपुर सीकरी, आगरा के समीप फतेहपुर सीकरी और बुलंद दरवाज़ा किसने स्थापित करवाया? फतेहपुर सीकरी और बुलंद दरवाज़ा जो है ये अकबर ने बनवाया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। रोमन कोलोजियम, रोमन कोलोसियम क्या था? रोमन कोलोसियम जो है ये अखाड़ा था एक। डी विकल्प सही हो जाएगा। किस धर्म में तीर्थंकर के नाम से चौबीस महान आचार्य हुए? ये बहुत ही फेमस है, बहुत ही सरल है। ये जैन धर्म में हुए, जिसमें महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे। महरौली अभिलेख से किस सम्राट के संबंध में जानकारी मिलती है? तो महरौली स्तंभ से जानकारी जो मिलती है वो चंद्रगुप्त द्वितीय या विक्रमादित्य जिसे कहते हैं, उसके बारे में मिलती है। बंगाल तथा बिहार में स्थायी बंदोबस्त आरंभ किया था। बिहार तथा बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। वह स्थान जो किसी समय का फ्रांसीसी उपनिवेश था, अब अरविंद आश्रम की मंजिल है। कौन सा स्थान है ये? ये स्थान है पुडुचेरी। सी विकल्प सही हो जाएगा। विजयनगर राजवंश की राजधानी जो थी हम्पी, किस नदी के किनारे स्थित है? हम्पी जो है ये कर्नाटक के एरिया में है और ये तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। अगला हो जाएगा शेर शाह सूरी अपने किस कार्य के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध था? शेर शाह सूरी जो था सर्वाधिक अपने प्रशासनिक सुधार के लिए प्रसिद्ध था। वेदों की ओर लौटो, ये किस धर्म सुधारक ने कहा था? तो ये थे दयानंद सरस्वती, आर्य समाज की स्थापना की थी। हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जो राजस्थान के जयपुर शहर में, ए विकल्प सही हो जाएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा। अगला है बीसवां, कार्थेज क्या है? कार्थेज क्या था? ये प्राचीन इतिहास से संबंधित है। ये कार्थेज एक प्रकार का युद्ध था। ए विकल्प सही हो जाएगा। किस वर्ष स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भाग लिया? जो अमेरिका का शिकागो शहर है वहाँ पे धर्म संसद में इन्होंने भाग लिया था और ये था हमारा अठारह सौ तिरानवे। ए विकल्प सही हो जाएगा, जिसमें शून्य पर उन्होंने अपना प्रवचन दिया था। जूलियस सीजर की हत्या कब हुई थी? जूलियस सीजर की हत्या जो हुई थी ये चवालीस बीसी, ईसा पूर्व जिसे कहते हैं, बीसी में हुई थी, ईसवी में नहीं। भारत में कृषि का आरंभ किस युग में माना जाता है, यानी किस युग में कृषि का आरंभ हुआ था? भारत में कृषि का आरंभ जो है पुरा पाषाण युग में हुआ, पूरा पाषाण युग हो जाएगा। तो ये पहला है, इसको कई चरणों में था। पहले शिकारी युग था जिसमें वो मनुष्य जानवरों को शिकार करके कच्चा मांस खाता था। उसके बाद पशुपालन युग आया, फिर प्रारंभिक कृषि, फिर झूम खेती, इसके तरह से, और फिर धीरे धीरे आधुनिक खेती में आकर के हरित क्रांति हुई। हरित क्रांति में जो वैरायटियाँ आई उसके जाकर के अन्न उत्पादन बढ़ा। कवि बिहारी हिंदी साहित्य के किस काल के अंतर्गत आते हैं? कवि बिहारी जो हैं वो रीति काल के कवि हैं। सी विकल्प सही हो जाएगा। जजिया कर किस मुसलमान मुगल शासक ने माफ किया था? जजिया कर जो है वो अकबर ने माफ किया था। जजिया कर जो कहा था अत्यंत संवेदन, जो अकबर जो था वो संवेदनशील राजा उसे माना जाता है। उसने कई बिंदुओं पर जजिया कर को मतलब गलत पाया और उसने हिंदुओं पर जो जजिया कर जो था वो हिंदुओं के ऊपर लगता था, उसने इसे समाप्त कर दिया, जिसे औरंगजेब ने पुनः लागू कर दिया था। औरंगजेब शासन में फिर से इसे लागू कर दिया गया। अगला है छब्बीसवां, छब्बीसवां का है प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण जो 1914 से 18 के बीच हुआ, उसका तात्कालिक कारण जो था वो था बोस्निया संकट। 26 का हो जाएगा बी।
अगला है प्रथम दार्शनिक मानव। प्रथम दार्शनिक मानव किसे माना जाता है? तो प्रथम दार्शनिक मानव है क्रोमैग्नॉन मानव। अगला हो जाएगा निम्नलिखित में से किसके द्वारा आग के प्रथम प्रयोग का साक्ष्य कौन सा मानव है इसमें जिसने प्रथम बार आग के प्रयोग का साक्ष्य जहाँ मिलता है तो ये होमो इरेक्टस, बी विकल्प सही हो जाएगा। जब उसने सीधा खड़ा होना चलना सीखा था तो उसे होमो इरेक्टस नाम दिया गया। नेपच्यून किसका देवता है? नेपच्यून जो है जिसे हिंदी में कहा जाता है वरुण, तो ये जो देवता होते हैं वरुण जो है वो जल के देवता यानी सी हो जाएगा, समुद्र का सी हो जाएगा, उनतीस का सी। वर्धमान महावीर किस नाम से विख्यात हुए? वर्धमान महावीर जो थे वो किस नाम से विख्यात हुए? जेना नाम से विख्यात हुए, जेना या जिन। महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? महावीर का प्रथम शिष्य जो था, महावीर का प्रथम शिष्य उनके खुद दामाद थे जमाली। अयोध्या जन्मभूमि किसकी है? प्रसिद्ध है, इसमें बहुत चर्चा में है, श्री राम की जन्मभूमि है, मथुरा कृष्ण की है। मेसोपोटामिया के उर में जिगुरात क्या था? तो जिगुरात जो था ये मंदिर था एक। अगला हो जाएगा गिल गिलगोमेश महाकाव्य का संबंध किस प्राचीन सभ्यता से है? गिलगोमेश जो है इसका संबंध मेसोपोटामिया की सभ्यता से है। संगीत रत्नाकर की रचना किसने की है? संगीत रत्नाकर की रचना जो की है ये सारंग देव ने की है, अमीर खुसरो सारंग देव, सी विकल्प से हो जाएगा। और जयदेव ने क्या, अमीर खुसरो के तबले के आविष्कारक हैं, जयदेव ने इन्होंने गीत गोविंद लिखी है। तानसेन बड़े ही संगीतकार थे अकबर के दरबार में। अमीर खुसरो का जन्म, अमीर खुसरो का जन्म जो है वो कहाँ हुआ था, कब हुआ था, सॉरी 1235 ईस्वी में। सितार का आविष्कार किसने किया? सितार का आविष्कार पंडित रविशंकर जो थे, नहीं सॉरी, पंडित रविशंकर सितार वादक हैं, लेकिन इसका आविष्कार जो किया था वो अमीर खुसरो ने किया था, सी हो जाएगा। और पंडित रविशंकर जो हैं ये ये सितार वादक हैं, और किशन महाराज जो हैं ये तबला वादक हैं, और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां ये शहनाई वादक हैं। मेसोपोटामिया की सभ्यता की लिपि क्या थी? मेसोपोटामिया सभ्यता की लिपि जो थी किस प्रकार की थी? तो मेसोपोटामिया सभ्यता की लिपि जो थी कीलाकार उसे बोलते हैं। निएंडरथल मानव का प्रथम प्रमाण कहाँ मिला? जो निएंडरथल मानव था उसका प्रथम प्रमाण जर्मनी में मिला है। स्पेक्टकस, स्पेटकस कौन था? स्पेटकस ये एक प्रकार का युद्धबंदी या दास था। प्राचीन काल में ध्रुपद गायकी को क्या जाता कहा जाता था? ध्रुपद गायकी को प्राचीन काल में कलावंत कहा था, कहा जाता था। रविंद्र संगीत के प्रणेता कौन थे? रविंद्र संगीत के प्रणेता जो थे वो रविंद्रनाथ ठाकुर या रविंद्रनाथ टैगोर थे। अगस्त माह का नाम किस रोमन शासक के नाम पर पड़ा है? जो अगस्त नाम है ये ऑगस्टस सीजर के नाम पर पड़ा है। भारतवर्ष में कितनी संगीत पद्धतियाँ चल रही हैं? तो ये संगीत भारत में कितनी संगीत पद्धतियाँ हैं? तो ये हो जाएंगी हमारी दो। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब का जन्म कहाँ हुआ था? मक्का में हुआ था, तो पैंतालीस का हो जाएगा ए, मक्का से मदीना गए थे बाद में। उस्ताद बड़े गुलाम अली किस घराने के प्रतिनिधि थे? तो ये जो थे ये थे पटियाला के, ये विकल्प सही हो जाएगा। अगला है, सर्वप्रथम कागज का आविष्कार कहाँ हुआ? कागज का आविष्कार सर्वप्रथम चीन में हुआ था। स्वर विस्तार किसे कहते हैं? स्वर विस्तार संगीत से संबंधित है और स्वर विस्तार कहा जाता है सॉरी लयबद्ध आलाप को। सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। किस वेद में संगीत सामग्री मिलती है? संगीत सामग्री जो है वो सा से संगीत, सा से सामवेद में मिलती है। सी विकल्प सही हो जाएगा। जोधपुर के निकट ओसिया में मंदिरों के समूह, मंदिरों का समूह जिनकी देन है वे हैं। किसने मंदिरों को समूह जो बनाया है वो प्रतिहार वंश जो था उन्होंने बनाया।